रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने शुक्रवार को 2000 रुपए के नोटों को चलन से वापस लेने का ऐलान कर दिया। क्लीन नोट पॉलिसी के तहत यह फैसला लिया गया। पाँच साल के अंदर ही आखिरकार इस बड़े नोट को बंद करने का फैसला क्यों लेना पड़ा, इसको लेकर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव नृपेंद्र मिश्र ने कहा कि PM Modi 2000 का नोट लाना ही नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा 2016 में की गई नोटबंदी के बाद प्रधानमंत्री नहीं चाहते थे कि इतना बड़ा नोट मार्केट में आए, लेकिन शॉर्ट टर्म मूव के तौर पर इसे जारी करना पड़ा। बता दें कि नृपेंद्र मिश्रा नोटबंदी के वक्त प्रधानमंत्री की प्रधान सचिव थे। उन्होंने कहा, PM Modi का मानना था कि 2000 का नोट रोज के लेन देन के लिए सही नहीं है। इसके अलावा ये काले धन और कर चोरी को भी बढ़ावा दे सकता है। वे हमेशा यही चाहते थे कि कम कीमत के नोट बाजार में हो, जिससे लोगों को सुविधा हो। आरबीआई ने पहले ही 2000 के नोटों की छपाई कम कर दी थी। इसके बाद 2000 के नोट लोगों के पास ही कम रह गए। एटीएम से भी 2000 के नोट नहीं निकल रहे थे। इस नोटों का सर्कुलेशन पहले ही कम किया गया और अब 30 सितंबर 2023 से इसे पूरी तरह बंद करने का फैसला लिया गया। मिश्र ने कहा, आरबीआई का यह कदम नोटबंदी जैसा नहीं है, बल्कि यह एक रूटीन प्रक्रिया है। उन्होंने कहा, 2000 रुपए के नोटों को वापस लेना PM Modi के मॉड्यूल बिल्डिंग अप्रोच को दिखाता है। 2018-19 में इसकी छपाई रोक दी गई थी। नोटबंदी के वक्त 500 और 1000 के नोटों के बंद होने के बाद इस नोट को लाया गया। जब बाजार में 500, 200 और 100 के नोट आए तो इन नोटों को कम किया जाने लगा। वित्त सचिव टी सोमनाथन ने कहा कि यह नोटबंदी जैसा फैसला नहीं है और अर्थव्यवस्था पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला।